Hello everyone, welcome back to my shorts video. So यहाँ पे मैं बनाने जा रही हूँ सूजी के अप्पे। नॉर्मल जो आप लोग डेली चम्मच यूज़ करते हैं ना स्पून, उसी स्पून से मैंने यहाँ पे सेवन स्पून सूजी लिए, बारीक सूजी है। आप चाहे तो मोटी सूजी भी यूज़ कर सकते हैं। और आप लोग देख सकते हैं कितनी थिक दही थी मेरी घर की थी, सिर्फ दो स्पून मैंने डाला है। और यहाँ पे मैंने नॉर्मल टेम्परेचर का मिल्क यूज़ किया है। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक अच्छा सा स्मूथ पेस्ट बना लेंगे इस टाइप का। और इसको 10 मिनट के लिए हम रेस्ट करने के लिए ढक करके छोड़ देंगे। ये देख सकते हैं इतना ही थिक होना चाहिए बस। और फिर 10 मिनट के लिए रेस्ट करने को छोड़ देंगे। जब हमारे 10 मिनट कंप्लीट हो जाएँगे, देख सकते हैं आप लोग कितना थिक हो गया, पहले से भी बहुत ज़्यादा थिक हो गया। इसको एक ग्राइंडर में यूज़ करेंगे। तो इसको एक मिक्सी के जार में मिक्स कर लिया और एकदम इसका पेस्ट आप लोग देख सकते हैं कितना पतला सा हो गया। बस इतना ही हमें चाहिए। इसके अंदर हम थोड़ी सी टूटी फ्रूटी ऐड करेंगे। ऑप्शनल है, आप इसमें चाहे तो डालें, नहीं तो बिना उसके भी अच्छा लगता है। थोड़ा सा मैंने चॉकलेट पाउडर डाल दिया है, एक चम्मच आधा चम्मच के आसपास। और उसके बाद फिर ये दो काजू और दो बादाम को मैंने बारीक कूट करके इसमें डाल दिया। आप चाहें तो टूटी फ्रूटी की जगह पे ये ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं या बिना ड्राई फ्रूट के भी बना सकते हैं। फिर उसमें डालेंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर और उसमें दो चम्मच दूध डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस जगह पे हमें ऑयल का यूज़ करना है या फिर घी, जो भी आप लोग ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे घी का यूज़ किया क्योंकि मैं बच्चे के लिए स्पेशली बना रही हूँ। तो मैंने क्या करा, ये देख सकते हैं आप लोग, दो चम्मच घी ले करके इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। आप चाहे तो ऑयल यूज़ कर सकते हैं, वो आपके ऊपर आपकी मर्ज़ी है। उसके बाद अप्पे लिया, अप्पे स्टैंड सॉरी, और उसके बाद उसके अंदर हम एक हर एक जो भी गैपिंग है उसमें एक एक स्पून डाल करके ऊपर से टूटी फ्रूटी डाल करके इसको थोड़ा सा डेकोरेट सा हो जाएगा ना, इस वजह से मैंने ऊपर से भी थोड़ा सा डाल दिया। ढक करके लो फ्लेम पे पाँच से दस मिनट, उससे भी कमी मैक्सिमम आठ मिनट के लिए हम इसको कुक करेंगे। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं इसका फाइनल रिजल्ट। मेरे यहाँ पे थोड़े थोड़े से चिपक रहे थे, बट मैंने देखो ख़राब हो या अच्छा, मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है क्योंकि मैंने सोचा है अच्छा हो या ख़राब, मैं सब आपके साथ शेयर करूँगी। सो ये मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कि ये देख सकते हैं कितना जालीदार बना है। और ये मेरा सेकंड अप्पे था, मैंने उसी में बनाया था, तो थोड़ा सा मैंने उसमें ना दूध ऐड कर दिया था, थोड़ा पतला हो गया था, इस वजह से वो बनाया। और आप लोग देख सकते हैं कि एक जो आपका पतला जो बैटर था वो ये वाला था और ये वाला जो थिक वाला था, इसलिए कभी भी ज़्यादा ही अपनी होशियारी ना दिखाएँ। सो ये यहाँ पे बस इस तरीके से थिक रहना चाहिए आपका बैटर। और फिर आपके देख सकते कितने प्यारे प्यारे सुंदर सुंदर सूजी के अप्पे बन कर के रेडी हैं। मिलते हैं ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए tata bye bye. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा।